हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के महत्वपूर्ण वीडियो में करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वित्त मंत्री Nirmala sitharaman ने 2024 में अपने कार्यकाल का कौन सा बजट पेश किया है? ए पहला, बी पांचवा, सी छठा, डी नौवां। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी, छठा बजट पेश किया है। वित्त मंत्री Nirmala sitharaman ने 1 फरवरी 2024 को अपने कार्यकाल का छठा बजट पेश किया है। वित्त मंत्री लगातार छठी बार बजट पेश करने वाली दूसरी वित्त मंत्री हो गई हैं। इससे पहले मोरारजी देसाई थे, जिन्हें सबसे अधिक 10 बजट पेश करने का गौरव प्राप्त है। पिछले साल की तरह यह बजट भी पेपरलेस बजट है। वित्त मंत्री Nirmala sitharaman ने 58 मिनट भाषण दिया था। यह अंतरिम बजट है क्योंकि अप्रैल मई में आम चुनाव होने हैं। बजट की परिभाषा क्या है? आने वाले साल के लिए कमाई और खर्चे की योजना को कहते हैं कि कहाँ से कमाई होगी और कहाँ खर्चा किया जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार एक वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है, क्योंकि भारतीय संविधान में बजट का कहीं उल्लेख नहीं किया गया है। अंतरिम बजट 2024 के बड़े ऐलान। रूफटॉप सोलर प्लान के तहत 1 करोड़ घरों को 300 यूनिट हर माह फ्री बिजली मिलेगी। टैक्स के रेट्स में किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया गया है। मिनरल, एनर्जी, सीमेंट के लिए 3 रेलवे कॉरिडोर बनाए जाएंगे। 40,000 रेल के डब्बों को वंदे भारत स्टैंडर्ड में बदले जाएंगे। उड़ान स्कीम के तहत छोटे शहरों को जोड़ने के लिए 517 नए रूट बनाए जाएंगे। युवाओं के लिए 1 लाख करोड़ रुपए का कोष बनाया जाएगा। 2030 तक 100 लाख करोड़ टन कोल गैसिफिकेशन का लक्ष्य रखा गया है। ग्रामीण आवास योजना के अगले 5 सालों में गरीबों के लिए 2 करोड़ घर बनाए जाएंगे। 9 से 14 वर्ष की बालिकाओं को सर्वाइकल कैंसर के टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। आशा बहनों को भी आयुष्मान योजना का लाभ दिया जाएगा। रक्षा खर्चे में 11.1% की बढ़ोतरी की गई है। अब यह जीडीपी का 3.4% हो गया है। धन्यवाद।